हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आप सभी का Study With Abhishek में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC GD Constable Bharti 2024 के बारे में। टॉपिक है SSC GD Constable Bharti examination 2024 syllabus and exam pattern. तो एग्जाम पैटर्न और सिलेबस क्या रहने वाली है इसके बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज देखोगे तो उनतालीस हज़ार चार सौ इक्यासी टेंटेटिव वैकेंसीज हैं और इसमें से आप भी एक पोस्ट, एक पद पाना चाहते हो तो सबसे पहले तो आपको एग्जाम पैटर्न और सिलेबस पता होनी चाहिए। तो इसीलिए पूरी वीडियो एंड तक देखना, क्योंकि सब कुछ समझाने वाला हूं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले तो ये बोलूंगा कि अगर आपको एसएससी जीडी की बेस्ट तरीके से तैयारी करनी है, कंप्लीट गाइडेंस चाहिए, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल कर लो। फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो अगर वो भी तैयारी कर रहे हैं तो, और उसके साथ लाइक जरूर कर देना इस वीडियो को। और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने से आपको फ्री पीडीएफ एंड नोट्स भी मिल सकती हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और उसके साथ हम बात करते हैं तो इसके लिए फॉर्म जरूर फिलअप कर लेना आप, क्योंकि फॉर्म फिलअप करने की लास्ट डेट 14 अक्टूबर 2024 है। अब बात करते हैं सिलेबस और एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो अगर हम बात करते हैं SSC GD Constable के एग्जाम पैटर्न के बारे में, तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 80 होते हैं जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होते हैं। और ये जो पेपर होती है इसमें दो मार्क्स, हर एक सही आंसर के लिए आपको दो नंबर दिए जाते हैं। यानी जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से 20 क्वेश्चन होते हैं 40 नंबर के, general knowledge general awareness 20 question 40 marks के, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स यानी अर्थमेटिक जो आपकी होती है 40 नंबर के 20 क्वेश्चंस, और हिंदी या इंग्लिश आपके ऊपर डिपेंड करती हैं चीज़ें, हिंदी सेलेक्ट करो या इंग्लिश सेलेक्ट करो, और उसमें 20 क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं 40 नंबर के। टोटल 160 मार्क्स के 80 क्वेश्चंस होते हैं और 60 मिनट्स की टाइमिंग होती है। टाइमिंग को भी अच्छे से मैनेज करना होगा, तभी आप इस एग्जाम को क्लियर कर सकते हो और आप आसानी से पहले अटेम्प्ट में ही क्लियर कर सकते हो। लेकिन उसके लिए काफ़ी सारी चीज़ें आपको जाननी है जो आने वाले टाइम में आपके साथ मैं शेयर करूंगा। ये ऑनलाइन मोड में एग्जामिनेशन होती है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, उसके ऊपर भी एक वीडियो ला करके और आपको समझा दूंगा कि कैसे आपको ऑनलाइन मोड में एग्जाम देनी है। उसके साथ इसमें रीजनल लैंग्वेजेस को भी शामिल किया गया है जो कि हैं असामीज, बंगाली, गुजराती, कन्नड़, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी। मतलब आप अपने रीजनल लैंग्वेजेस में जो लैंग्वेज यहाँ पर हैं इसमें भी एग्जाम को दे सकते हो। उसके बाद पॉइंट टू फाइव मार्क्स की आपकी जो नेगेटिव मार्किंग है वो है, यानी गलत आंसर देते हो तो आपको इस तरीके से ये नंबर कट जाएंगे। अब यहाँ पर अगर बात करते हैं कंप्लीट सिलेबस की एनालिसिस की, तो आपको जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से हर वो टॉपिक कवर करना होगा जो ऑलमोस्ट सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में होता है, लेकिन लेवल थोड़ा सा कम देखने को आपको मिल जाएगा। वहीं पर जनरल नॉलेज, जनरल अवेयरनेस में आपको हर टॉपिक से, स्पोर्ट्स से, हिस्ट्री से, कल्चर से, ज्योग्राफी से, इकोनॉमिक्स से, सीन से, जनरल पॉलिटी से, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से, साइंटिफिक रिसर्च से, सभी चीज़ों से आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। और एलिमेंट्री मैथमेटिक्स की बात करते हैं तो ये सेक्शन आपको डेसिमल, फ्रैक्शन, नंबर्स जो होते हैं, होल नंबर्स, उसके साथ रिलेशनशिप जो होती है, प्रोपोर्शन होता है, average, interest, profit and loss, discount, mensuration, time and distance, मतलब हर टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये जनरली हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। इंग्लिश एंड हिंदी की बात करें तो ये आपके अंडरस्टैंड बेसिक इंग्लिश हिंदी के ऊपर डिपेंड करती हैं चीज़ें जो कि क्वेश्चंस होते हैं, और इसे आप आसानी से कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से ये कंप्लीट एग्जाम पैटर्न और सिलेबस होती है एसएससी जीडी के लिए। तो अगर आप तैयारी कर रहे हो तो इसके अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी होगी। बाकी आपको लगातार टेस्ट सीरीज, मॉक टेस्ट और वीडियोस मिलती रहेंगी, उसके लिए आपको हमारे चैनल को ज्वाइन करना होगा और उसके साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ और उसके साथ महा पीडीएफ भी मैं आने वाले टाइम में आपके साथ शेयर करूंगा। तो सारी चीज़ों के लिए ये कर लेना है, वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और उसके साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि आप एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हो या फिर नहीं। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलता हूं एक और वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much everyone, जय हिंद।